हम भारत के लोगों के लिए 22 जनवरी का दिन बिल्कुल ही खास होने वाला है 2024 में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं भगवान राम और Mata Sita के लिए बहुत ही टेस्टी भोग की रेसिपी बनाने वाली हूँ। उसकी खुशी में अगर आप चाहे आप अपने घर से ही प्रणाम करना चाहते हैं और Mata Sita का आशीर्वाद लेना चाहते हैं ना, तो ये रेसिपी ज़रूर बनाइए, बहुत ही पसंद आएगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसे बनाने के लिए आपको लेने पड़ेंगे दूध, और इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही आप व्रत में खा सकते हैं, इतनी ये लाजवाब रेसिपी बनती है और आप चाहे तो इसे भोग भी लगा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना, जिसे मैंने खीर बनाया है और मुश्किल से 10 से 12 मिनट में ही तैयार हो जाएगी। तो कौन से वो तरीके हैं अब मैं वो बताने वाली हूँ और इसे मैंने कैसे बनाया है वो भी तरीका आप अच्छी तरह से सीख सकते हैं। हर त्यौहार पूजा पाठ में आप खास तरीके की रेसिपी बनाते हैं, पूजा में भोग बनाते हैं, प्रसाद बनाते हैं। तो आज 22 जनवरी स्पेशल रेसिपी आज मैं बनाने वाली हूँ, आप इसे 22 जनवरी को ज़रूर बनाइए। तो सबसे पहले आपको लगेंगे दूध, तो मैंने लिया है 3 पाव दूध, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो 3 पाव दूध लिया है और इसे उबलने के लिए मैंने छोड़ दिया है। उबलने के बाद क्या करना है, ये है समा के चावल। जी हाँ दोस्तों, इसे आप जब भी व्रत करें तो आप इसे आहार के रूप में ले सकते हैं, ये कोई अनाज नहीं होता है, तो आप इसकी जानकारी गूगल में भी सर्च करके देख सकते हैं। तो ये समा के चावल लिए हैं, तो 3 पाव मैंने दूध लिए हैं, तो मुट्ठी भर लगभग 2 मुट्ठी मैंने चावल लिए हैं और अच्छी तरह से कपड़े से पोंछ के डाला है। आप चाहे तो इसे धो के भी ले सकते हैं। मैंने पोंछ लिया अच्छी तरह से और दूध में डाल दिया है। बहुत ही कम समय में ये चावल की खीर आपकी बन के तैयार हो जाएगी। चावल के जो खीर होते हैं ना, उसमें तो थोड़ा सा टाइम भी लगता है, लेकिन ये बहुत ही कम समय में बनती है और टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आता है। आप व्रत त्यौहार में भी खा सकते हैं और अगर भगवान राम को खुश करना है तो आराम से इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से चावल को मैंने अच्छी तरह से इसे आपको पकने देना है। गैस की फ्लेम बिल्कुल ही हाई रहेगी और अच्छी तरह से लगभग 5 मिनट आपको हाई फ्लेम पे इसे पका लेना है। जैसे जैसे पकेंगे ये बिल्कुल ही गाढ़े होते रहेंगे। चावल में क्या हो जाता है, अगर लंबे चावल यूज करें तो उसे तोड़ के यूज करना पड़ता है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। और फिर मैंने टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें डाल दिया है 2 इलायची को, और इलायची डालने के बाद क्या करना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद गैस की फ्लेम आपको कम कर देनी है। ये देखिए तुरंत ही गाढ़े हो जाएंगे, बहुत ही कम समय में ये रेसिपी आप बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए गाढ़े हो चुके हैं। अब गाढ़ेपन में अब क्या क्या करना है, आपको अच्छी तरह से इसे पकने देना है। गैस की फ्लेम कभी लो करनी है और लो में ही इसे आप में डाल देना है स्वाद अनुसार चीनी। और चीनी डाल के फिर क्या करना है, आपको थोड़े से ये दूध है वो थोड़े से पतले हो जाएंगे। जब भी चीनी डालेंगे तो थोड़ी सी पतली हो जाती है। उसके बाद आपको लगातार चलाते रहना है। बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है। आप Mata Sita और भगवान राम को इसके भोग में आप बनाएं और लगाएं और आराम से इसे आप खा सकते हैं। उसके बाद मेरे कुछ मेरे पास थे ड्राई फ्रूट्स, तो मैंने उसे डाल दिया है। और ड्राई फ्रूट डालने के बाद फिर से आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। बहुत ही टेस्टी वाली लाजवाब खीर बनती है। नवरात्रि में तो अक्सर आप लोग खीर बनाते होंगे। अगर आपके समा के चावल की खीर नहीं खाए ना तो एक बार ज़रूर बनाइए। और अगर आपको चावल वाली खीर चाहिए तो वो भी रेसिपी मेरे डाल रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो बहुत पहले की रेसिपी है, आप जाके देख सकते हैं। बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके की गाढ़ी रबड़ीदार खीर कैसे बनाएं मैंने उसे डाल रखा है। तो ये देखिए खीर हमारी लगभग तैयार हो चुकी है। अब क्या करना है, इसे अच्छी तरह से आपको ठंडा होने देना है। ठंडा होने देंगे तो।
कुछ भी ऐड नहीं किया मैंने, बिना मावा के कितनी गाढ़ी वाली खीर मेरे बन के तैयार हो चुकी है। और अगर इसी तरह की अयोध्या special recipe देखना चाहते हैं तो आप मुझे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं ज़रूर बनाऊंगी। और अच्छी तरह से ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया है। बहुत ही टेस्टी सी हमारी लाजवाब खीर की रेसिपी तैयार हो चुकी है। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, काजू किशमिश, जो भी आपको पसंद है आराम से डालिए और इसे आप भोग लगाइए और भोग लगा के इसे आप सभी खाएँ और सभी को खिलाएँ भी। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी ये हमें ज़रूर बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं। जय जय।